भाजपा अपने कार्यकाल का एक वर्ष पूरा करने जा रही है, जिससे जहाँ सोलन के सांसद एक वर्ष के कार्यकाल को बहुत अच्छा बता रहे हैं और जो कमी विकास में रह गई थी उसका ठीकरा कांग्रेस पे मढ़ने का प्रयास कर रहे हैं तो वहीं कांग्रेस कार्यकर्ता एक साल के कार्यकाल को बेहद निराशाजनक बता रहे हैं। उन्होंने आरोप लगाया कि कांग्रेस कार्यकाल में जो विकास को गति मिली थी, वे भाजपा के सत्ता में आते ही थम सी गई है। इसलिए भाजपा ने विकास नहीं, विकास में रोड़ा अटकाने का काम किया है। सोलन में कांग्रेस के प्रदेश प्रवक्ता और स्थानीय विधायक ने भाजपा पर तंज कसते हुए कहा कि भाजपा सरकार ने जो लुभावने वायदे सत्ता में आने के लिए प्रदेश की जनता से किए थे, उनमें से एक भी पूरा नहीं हुआ है। उन्होंने कहा कि सोलन के अस्पताल में चिकित्सक नहीं है, सड़कें टूटी हैं, शिक्षा का स्तर गिरता जा रहा है, स्कूल खुले हैं लेकिन अध्यापक नहीं हैं, जो शिक्षा ग्रहण कर चुके हैं उनके लिए रोजगार नहीं है, इसलिए भाजपा सरकार हर मोर्चे पर फेल हुई है।
सरकार का कार्यकाल बिल्कुल निराशाजनक रहा है। सरकार ने जो वादे चुनाव में किए थे वो पूरा करने में असफल रही है। चाहे वो स्वास्थ्य सेवाएँ हों, अगर आप देखें तो अस्पताल में डॉक्टरों की कितनी कमी है, मरीजों को समय पर दवाइयाँ नहीं मिल रही हैं। हिमाचल प्रदेश को बिजली की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। इस सब इस प्रकार से कट लग रहे हैं कि सारा व्यापार चौपट हो रहा है, बच्चों की पढ़ाई में फ़र्क पड़ रहा है, लोगों के कार, कारोबार में फ़र्क पड़ रहा है और सर्दी की इंतहा होने पर कोई इंतजाम नहीं है और बिजली के लंबे लंबे कट लगे हैं। सरकार यहाँ पर भी बेरोजगारी पर सरकार ने बड़े बड़े वचन दिए थे, बड़े प्रवचन दिए थे, मगर बेरोजगारी दिन प्रतिदिन बढ़ रही है और नौजवान हताश और परेशान है। और प्रदेश में बेरोजगारी के नाम पर लोगों को सरकार ने गुमराह किया था और आज बेरोजगारों की संख्या दिन प्रतिदिन बढ़ ही रही है।
जयराम सरकार का एक वर्ष का जो कार्यकाल रहा, बड़ा ही दुर्भाग्यपूर्ण रहा और इसमें सबसे बड़ी शिक्षा का जो क्षेत्र है, उसमें बच्चों की दुर्दशा है, विद्यालयों का बुरा हाल है, टीचर नहीं है उसमें और कई कई इंटीरियर एरिया ऐसे हैं जहाँ स्कूलों की बिल्डिंग की हालत बहुत ख़राब है, जहाँ बच्चों को बाहर ग्राउंड में बैठने के लिए मजबूर होना पड़ता है और कई स्कूलों में तो टीचर्स भी एक एक दो दो टीचर्स हैं। टूरिज्म टूरिज्म के बारे में इन्होंने बड़े वादे किए थे कि हम बेरोजगारों को रोजगार देंगे टूरिज्म में, लेकिन उसमें भी ये पूरी तरह विफल रहे और इस सरकार का कानून व्यवस्था पर भी पूरा जो है नियंत्रण नहीं है, वह भी आम आदमी की सुरक्षा के लिए एक खतरा बना हुआ है।
वहीं भाजपा के सांसद वीरेंद्र कश्यप ने पलटवार करते हुए कहा है कि कांग्रेस सरकार की वजह से ही शिक्षा का स्तर नीचे गिरा है, क्योंकि उन्होंने अपने कार्यकाल में बिना अध्यापक के ही स्कूलों को अपग्रेड किया और रेवड़ियों की तरह स्कूल खोले।
यही कारण है कि स्कूल में अध्यापकों की कमी है, लेकिन वे अध्यापकों की कमी को पूरा करने का प्रयास कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि भाजपा के सत्ता में आते ही भाजपा ने प्रदेश में अभूतपूर्व विकास करवाया है।
कि जिस तरह से पिछले एक वर्ष में प्रदेश की जो विभिन्न समस्याएँ थी, विकास के जो कार्य थे, जो अधूरे पड़े हुए थे और जो शुरू नहीं हुए थे, जो यहाँ की मांगे थी वो पूर्ण नहीं हो रही थी पिछली सरकार के दौरान, वो माननीय श्री जयराम ठाकुर जी ने माननीय श्री नरेंद्र मोदी जी के आशीर्वाद से जो है वो पूर्ण करने का जो है भरसक प्रयास किया है। और इन लगभग नौ महीनों में नौ हजार करोड़ रुपया, एक ये मैं कह सकता हूँ एक ऐतिहासिक बात है कि नौ हजार करोड़ रुपया प्रदेश के विभिन्न जो है वो विकास के कार्य के लिए, खास करके इसमें 1900 करोड़ रुपया हमारे हिमाचल प्रदेश में पर्यटन किस तरह से बढ़े उसके लिए विशेष तौर से आया है। शिक्षा के क्षेत्र में अच्छा काम हो रहा है, पर एक बात ठीक है कि हम आज अपने जो है हर स्कूल में लेक्चरार हों, हमारे साइंस के टीचर हों, मैथ के टीचर हों, उनको अभी पूर्ति उनकी हम कर नहीं पा रहे हैं, क्योंकि पिछली वीरभद्र सिंह जी की सरकार ने जो है वो संस्था अपग्रेड कर दिए, संस्थाएँ खोल दी, नए स्कूल खोल दिए और उसको अपग्रेड करने का काम कर दिया। वहां पर जो है वो टीचर्स जो है नियुक्त किए नहीं। वो समस्या हमको आज समस्या है, परंतु आज खुशी है कि 2000 से ज्यादा जो है वो टीचरों को जो है वो नियुक्त किया जा रहा है और जहां जहां पर कमी है, एक्यूट कमी है, वहां पर उसको पहले भरा जा रहा है।